अभी जो मेन ट्रेड प्लान वहाँ पे रहेगा मार्केट में, right, it will be very clear कि क्योंकि ये मार्केट डायरेक्टली ओपन हो रहा है और फर्स्ट फाइव मिनट्स अभी यहाँ पे फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट लगे हैं एंड यहाँ पे ऑप्शंस में फाइव मिनट्स के, तो फर्स्ट फाइव मिनट्स में भी मार्केट एक डब्ल्यू आर सी अगर बनाएगा भी तो भी वहाँ पे अराउंड 170 180 पॉइंट्स का मोटा मोटा रिस्क है, विच इज़ हाई, राइट। यहाँ पे this structure point is 520 के अराउंड और मार्केट अभी 650 से 700 के रेंज में ये कैंडल का क्लोजिंग मोस्टली एक मिनट में होने वाला है, तो रिस्क वहाँ पे हाई है। तो उसका सिंपल है कि क्योंकि मार्केट डब्ल्यू आर सी भी नहीं बना रहा है, राइट? यहाँ पे you can see this is not a W R C, this is not a W R C. कल तो भी उसने एक डब्ल्यू आर सी दिया था, तो इसके लिए मार्केट को अभी थोड़ा सा टाइम लेने के बाद स्ट्रक्चर ब्रेक अगर जब करेगा वो, राइट, प्रीवियस डे वीवैप हमको पता है कहाँ पे है, अगर स्ट्रक्चर ब्रेक करेगा then we would be able to get good setup on the call sells वगैरह या फिर पुट बाइस भी आपको अच्छे मिलेंगे, डिपेंडिंग आपका अभी विक्स तब तक कैसा है। विक्स गिरा हुआ है तो आज जो है तीन परसेंट ज़्यादा विक्स गिरा है, तो it will be rewarding sellers more than buyers comparatively, क्योंकि विक्स मार्केट अगर नीचे आएगा और विक्स होगा तो इट इज़ सस्टेन, वो बड़ा मूव आना डिफिकल्ट हो जाता है, राइट। विक्स राइज होना चाहिए अगर मार्केट इफ इट फॉल्स और कम्स डाउन। अगर ऊपर जाना है, क्योंकि कल पूरा ये किचमिच वाला एरिया है, राइट, पूरा का पूरा उसने खिचड़ी बनाया है कल, तो ये एरिया में आपको ट्रेड लेना डिफ़िकल्ट यहाँ पे होगा। ऐसे जब भी जोन्स मार्केट बनाता है, राइट, कभी भी ऐसा खिचड़ी वाला एरिया जब बनाता है तो यहाँ वहाँ पे बहुत सारे ऑर्डर्स मतलब एक तरीके से एंटेंगल हुए, तो ये वॉल्यूम नहीं है तो कोई बड़ा प्लेयर नहीं है इसलिए इस तरीके से खिचड़ी बना रहा है वो, राइट। तो अब बहुत सारे ऑर्डर्स वो एंटेंगल मार्केट में आ, हो जाते हैं कि वहाँ पे एक्चुअली करना क्या है, जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन उसको प्रॉपरली नहीं मिल पाती है, राइट। तो इसीलिए यहाँ पे एक तरीके से बेस बिल्डिंग मार्केट जब करेगा फिर इस जोन से नीचे या ऊपर निकालेगा, वो सबसे बेस्ट एक हमारे लिए ट्रेड अपॉर्चुनिटी रहेगी, क्योंकि जब ऐसे जोन से जो कंप्लीट प्रोजेक्शन है, राइट, उनको पता है कैसे यहाँ पे identify करना है। तो यहाँ पे जो जोन से यू कैन सी ये पूरे जोन्स बने हैं, तो कोई एक पॉइंट नहीं है, ये पूरा लेवल ही मार्केट के लिए कल एक तरीके से उसने एक सपोर्ट की तरह वहाँ पे ऐड किया, राइट, और उसको निकलने नहीं दिया। लो वॉल्यूम स्ट्रक्चर है, तो इसको अगर ब्रेक करना है तो कोई बड़ा प्लेयर लगेगा जिसके पास वो फायर पावर है कि ये पूरे एरिया से वो मार्केट को नीचे निकाल सकते हैं। और ऊपर फोर्टी थाउजेंड का साइकोलॉजिकल लेवल है, राइट। तो फोर्टी थाउजेंड का जो साइकोलॉजिकल लेवल है उससे बस आपको एक डिफरेंस मिलता है कि यहाँ पे भी मार्केट एक वॉलेटिलिटी मारेगा, क्योंकि फोर्टी थाउजेंड एक के ऊपर अगर मार्केट जा रहा है तो काफ़ी लोगों का एक जो नए लोग होते हैं जिनको मतलब मार्केट का अंडरस्टैंडिंग उनको लोग बस पुट सेलिंग चालू कर देते हैं। बट अभी पुट्स भी कंटिन्यूस दो दिन का, फर्स्ट सितंबर के बाद का दो दिन का अपमूव है, तो पुट्स की वैल्यू भी मार्केट ने सिक्सटी सेवेंटी परसेंट ख़त्म कर दी। तो अभी अगर कोई पुट सेल करेगा तो वो बहुत लेट हो गया है मार्केट में ऑलरेडी, राइट। तो उस तरीके से ही हमें यहाँ पे फोकस रखना है कि मार्केट वहाँ पे या तो एक प्रॉपर बेस बिल्डिंग के बाद जब सेटअप देगा वो हमारे लिए काम का है, and that is also applicable जो आपके स्टॉक्स रहेंगे कि स्टॉक्स भी कल काफ़ी मैक्सिमम स्टॉक डेड रहा, राइट, मूवमेंट नहीं आई उनमें, मैक्सिमम स्टॉक्स वर डेड। तो उसी के हिसाब से they also have to proper do a base building और फिर बड़ा प्लेयर उसको इस तामझाम से निकाले, नहीं तो बस ऊपर नीचे ऊपर नीचे यू विल बी सीइंग कि टाइम पास हो रहा है, राइट। वॉल्यूम का भी अपने को मेन है, वॉल्यूम्स कल after first candle you can see एकदम आधे घंटे में पूरे वॉल्यूम मार्केट में ख़त्म हो गए थे और पूरे दिन वॉल्यूम नहीं आए थे। बीच बीच में टाइम पास किया था उसने, बट कोई डब्ल्यू आर सी से ब्रेक नहीं हुआ था रेंज फाइव फिफ्टीन मिनट्स के, ठीक है। तो यहाँ पे भी वही है कि वो टाइम पास यहाँ पे मार्केट करते रहेगा, बट अगर वॉल्यूम डिप हो रहा है तो वो एक तरीके से वापस इस्टेब्लिश हो रहा है कि उसको जाना नहीं है और थोड़ा टाइम लगेगा फोर्टी थाउजेंड के बाद और फिर वो निकलेगा। तो उसी को हमें रिस्पेक्ट करना है, ज़बरदस्ती कोई व्यू नहीं फॉर्म करना है अभी, क्योंकि क्लैरिटी नहीं है यहाँ पे। ऊपर भी विक बनाया, कल पूरी खिचड़ी है नीचे, बीच में वो फंसा पड़ा है कहीं तो भी। तो स्ट्राइक्स वगैरह ऐड करके रख लो, जो भी एट द मनी वहाँ पे स्ट्राइक्स है, है ना, ओके। जो ट्रेड करना है, बाइंग है तो एट द मनी वाले जो बाइंग वाले हैं वो ऐड करके यू कैन कीप, है ना, और उसके हिसाब से फिर देन ट्रेड्स वहाँ पे ले सकते हैं। अगर ये सेकेंड कैंडल अभी मार्केट एक मिनट है, अब यू कैन सी वापस जाके ये वीवैप के नीचे आ रहा है, तो वो एक तरह बता ही रहा है कि मार्केट में थोड़ा सा अभी जो फर्स्ट कैंडल है उसके बाद सेकेंड कैंडल उसको थोड़ा काउंटर कर रही है, तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा। जब भी ऐसा खिचड़ी वाला मार्केट होता है, मार्केट थोड़ा पेशेंस टेस्ट करता है, है ना। लास्ट दो सेशन भी हमारे हुए थे, थर्सडे एंड फ्राइडे, उसने फ्राइडे को बहुत वेट करा है, बट अल्टीमेटली वो देता है सेशन। अगर ये स्लगिश मार्केट है तो हो सकता है फर्स्ट हाफ में वो सेटअप अच्छा ना दे, बट सेकेंड हाफ में वो फिर सेटअप दे देता है, राइट। तो उसके चाल के हिसाब से हमारी चाल होनी चाहिए, राइट। वी शुड walk our मतलब our speed should be same as per this and that is why complete आपने जब वहाँ पे सुना हेकेनाशी का, इसीलिए एक थोड़ा स्ट्रक्चर अंडरस्टैंडिंग इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नॉर्मल कैंडल स्टिक देख के हमेशा हर कैंडल में ऐसा लगता है कि ट्रेड करो, है ना। अभी लगता है वीवैप के नीचे चलो सेल करके देख लेते हैं। ये इस तरीके का माइंडसेट हमेशा मार्केट में बिल्ड होता है। अब आप कहीं फिफ्टी परसेंट टाइम सही निकलेंगे, फिफ्टी परसेंट टाइम गलत निकलेंगे, राइट। बट वो जो थॉट प्रोसेस है वो लॉजिकल नहीं रहेगा, क्योंकि सेम सेटअप पे मार्केट काम करेगा, सेम सेटअप पे वहाँ पे sometimes it will not work, right. तो रूल्स जो है वो बहुत, मतलब वो सबसे इम्पोर्टेंट है, उसको कभी अपने को ब्रेक नहीं करना है, राइट। तो यहाँ पे हम लोग वही हमारे सबसे क्रूशल है और उसी को अगर हम फॉलो करेंगे properly then will consistently be able to make money, right. So you have to think like a logical risk manager और a trader. We don't have to think कि चलो यार ट्रेड लेके देख लेते हैं और यहाँ पे होगा देखते क्या होगा, इतना मैं रिस्क इतना चांस लेके देख लेता हूँ, है ना। तो चांस पे लेने मतलब this is not a field कि आप चांस पे आ, लेके आप बहुत सारा पैसा बना सकते हो कंसिस्टेंटली, है ना। कुछ आउटलायर्स होते हैं कि कहीं किसी ने तुक्का मार दिया, चलो उसको बहुत वहाँ पे कमा लिया उसने, but maximum people will lose their money, right. So so that is why we have to wait, and when the market is slow we also have to respect it कि अभी you can see suddenly volumes एकदम से खत्म हो रहे हैं। अभी ये देखो तीसरा कैंडल का वॉल्यूम देखो, राइट। जूम करना पड़ेगा अभी देखने के लिए उसका उसका वॉल्यूम अभी मार्केट एकदम डिप कर रहा है, मतलब वो बता रहा है कि it is kind of a will take its time for a directional trade. तो यहाँ पे फिर हम लोग क्या करेंगे, नॉन डायरेक्शनल के लिए फिर देखेंगे। बट नॉन डायरेक्शनल में भी आपका विक्स भी अभी फ्लैटिश हो गया, विच इज़ गुड, क्योंकि डिपिंग है तो ऑप्शन बाइंग में उतना वो मज़ा नहीं देगा। और ठीक है, तो ट्रेड प्लान अपना डिस्कस हो चुका है। मार्केट को यहाँ पे थोड़ा बेस बिल्डिंग करना पड़ेगा, तो पॉसिबल है कि डायरेक्शनल ट्रेड फर्स्ट हाफ में शायद उतना ढंग का ना मिले, है ना। अगर ये मार्केट यहीं पे लो वॉल्यूम पे ट्रेड कर रहा है, आएगा नीचे, यहाँ पे आके वापस ऊपर नीचे डांस करता रहेगा। डायरेक्शनल ट्रेड के लिए यहाँ पे कोई बड़ा प्लेयर का प्रेजेंस चाहिए, तो ये वॉल्यूम जो डिपिंग है वो राइज होना चाहिए, राइट। किसी भी साइड में जाना है उसको, फोर्टी थाउजेंड के ऊपर जाना है, कहीं जाना है, ये डिपिंग वॉल्यूम जब राइज होगा तब वो कॉन्फिडेंस आएगा कि यस अब कोई मार्केट में आया है and he is serious about taking a direction. क्योंकि ट्रेडिंग में पैसा तभी मिलेगा जब आप डायरेक्शनल करोगे, स्पेशली जिनका लो कैपिटल है, है ना। जिनका कैपिटल अच्छा है क्या है, तो वो न्यूट्रल सिस्टम से स्टार्ट करके फिर उसको डायरेक्शन वगैरह में भी कन्वर्ट कर सकते हैं।
तो जैसे अभी ये सिस्टम में अभी यहाँ पे ये अक्टूबर नवंबर की ये मंथली चल रहा है, तो ये एक तरीके से मेरा एक लॉन्ग टर्म है जिसको पोजिशनल है, ये पोजीशन तीन हफ्ते एक महीना भी वहाँ पे रह सकती है, राइट। तो ये कैलेंडर्स वहाँ पे, तो मार्केट के मूवमेंट के हिसाब से आई डू. सो उसका एक रहता है कि मार्केट अभी स्लो स्लगिश का भी रहता है, तो I can implement multiple systems. अब ये जस्ट स्टार्ट हुआ है, कल ही इसको शायद मोस्टली कल या फ्राइडे को उसको एंड में एकदम बनाया था इसको, हाँ फ्राइडे एंड में ही बनाया इसको। तो वहाँ पे जो है तब से अभी ये एक तरीके से अब कच्चा फल है ना, उसको पकने के लिए एक दो हफ्ते लगते हैं ये वाला जो है, राइट। इसको क्वांटिटी भी इंक्रीज होगी प्रॉपरली, इसको धीरे धीरे करूँगा। और ये दूसरा सिस्टम जो था कैलेंडर्स का, अभी वो कल क्लोज हो गया था क्योंकि प्रॉफिट टारगेट मीट हो गया था। अब जो है ये पुट सेल्स थे वो ख़त्म कर दिए, पाँच रुपये के नीचे आ गए, राइट। तो दोनों जगह वहाँ पे अलग अलग सिस्टम से, तो आपका कैपिटल जब इंक्रीज होगा then also you will be able to do multiple things in the market. Initially हमें एक ही पे फोकस करना है, राइट। तो मैं यहाँ पे जो अभी सेटअप सिखा रहा हूँ तो मैं उतना एक्सपेक्टेड रहता हूँ कि एटलीस्ट आपका जो, जो लोग भी कर रहे हैं उनका कैपिटल जो डिप्लॉय कर रहा है it is less than one और टू लैक्स से लेस देन टू लैक्स है, राइट। मैक्सिमम लोगों का कैपिटल कम ही होता है तो <clears throat> इनिशियल टाइम में। तो वहाँ पे हम वही सेटअप इसलिए देख रहे हैं कि उन, उन लोगों के लिए directional trades are important for those guys. Yes yes English भी आ, अच्छा विवेक भी है ना, एक मिनट विवेक को अनम्यूट कर।
हम्म, हम्म।
यस हाँ विवेक, हाँ चलो, आवाज़ क्लियर आ रही है ना?
हाँ बिल्कुल।
अच्छा अच्छा ठीक है फिर, है ना, will wait will wait for this volume to bump up कहीं तो मार्केट डे, उसके बाद फिर हमें एक प्रॉपर ट्रेड मार्केट में मिल सकता है। ऑप्शन बाइंग के लिए भी थोड़ा सा उसको यहाँ पे करके खिचड़ी से निकलेगा, नहीं तो पुट स्पाइक मारेंगे वापस कूल डाउन होंगे, स्पाइक मारेंगे वापस कूल डाउन, वही चलते रहेगा, right. Again you can see reducing volume यहाँ पे, तो वो वो पैटर्न ब्रेक होना चाहिए। सो अबाउ 465 470 एक बहुत क्लीन कैंडल चाहिए, तब हम उसमें पुट डेबिट या फिर उसमें we can make, right. Okay exact वहाँ पे क्लोजिंग दी उसने।
ओके, तो पीडीएच के ऊपर जब तक मार्केट नहीं जाएगा, यू कैन गाइस, इनका कैपिटल है पुट डेबिट, यू कैन मेक, है ना, पुट डेबिट या कॉल क्रेडिट, तो थोड़ा दूर का वहाँ पे वी कैन डू, और उसके हिसाब से मार्केट इट इज़ लाइक कि इसके ऊपर चले जाएगा पीडीएच और वीवैप के ऊपर तो वो क्लोज हो जाएगा, राइट, या फिर उसको हम डेल्टा न्यूट्रल कर सकते हैं, तो वो चीज़ दैट वी कैन डू। तो पुट डेबिट अभी हम लोगों ने यहाँ पे बनाया, ठीक है, तो यू कैन सी प्रॉफिट अभी एक्यूमुलेट होना वहाँ पे चालू हो गया है, राइट, ये दो है। और मार्केट अगर यहाँ से एक पुश पुल बैक करेगा तो देन एक पुट में एक अच्छा आ सकता है, बट खिचड़ी से नीचे जाना चाहिए तो, और एल्स पुट्स जो है जो प्रीवियस डे वो है अपना मार्केट का पीडीएच और पुट्स भी अपने 415 के नीचे क्लोज हो जाएंगे। अगर ये क्लोज हो रहा है तो देन अपना एग्जिट वहाँ पे then we can do that. So ये एक थोड़ा सा स्टार्टिंग का फाइव मिनट्स का AGGRESSIVE ट्रेड है, क्योंकि अभी तक स्ट्रक्चर ब्रेक नहीं हुआ है, है ना, हम सिर्फ मोमेंटम को फॉलो वहाँ पे कर रहे हैं। स्ट्रक्चर पॉइंट अभी पूरा खिचड़ी है, और डायरेक्शनल ट्रेड के लिए खिचड़ी जब तक नीचे ऊपर ब्रेक नहीं होगी तब तक नहीं है। ये सिर्फ वही है कि अगर हम डेबिट बना के इसको हम न्यूट्रल भी फिर बाद में कर सकते हैं, उसको मैनेज कर लेंगे अगर मार्केट वहाँ पे it is not moving properly. तो अभी फ्लैटिश हो गया, तो ये एक है क्योंकि ये स्ट्रक्चर का रहता तो हम क्वांटिटी इसको बढ़ा सकते हैं, बट एक दिखाने कि इसको मैनेज कैसे करना है। अभी यू कैन सी कि ये स्टिल प्रॉफिट में है डेबिट वहाँ पे, राइट, क्योंकि राइट टाइम पे वहाँ पे अपने ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे बनाया तो एक थोड़ा सा बफर मार्केट देगा हमें।
बट हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि अगर ये ऑप्शन भी अगर वीवैप के नीचे ना आए और अगर ये धीरे धीरे बिल्डअप होके ब्रेकडाउन किए तो दैट इज़ हम उसके लिए प्ले कर रहे हैं, राइट। अगर ये मोमेंटम कंटिन्यूड रहेगा, क्योंकि अर्ली इसने जो है जो गेम चेंजर में अपनी कंप्लीट प्राइस एक्शन सीखा होगा तो ये फेक मोमेंट उसने विक बना के चालीस हज़ार के नीचे पुल डाउन किया। तो आइडली अगर ये मोमेंटम उसको रखना है होल डे तो ये वीवैप के नीचे मार्केट पुश जनरली नहीं करेगा ऑप्शन में, और करंट डे वीवैप के ऊपर ये भी पुश नहीं होगा जो उसका प्राइस है, राइट। तो यहाँ पे इसीलिए जो है हम लोग ये बाकी का पोजीशन सभी एन आर एम एल छोड़ दें, एम आई सी अपने काम का है, राइट, क्योंकि वो तो अब मंथली है तो धीरे धीरे घूमते रहेंगे, बट अपना बाकी का जो रहेगा ये एक अपना काम है। ये अगर एक मोमेंटम आती है और 460 के ऊपर जाता है तो फिर एक बढ़िया पुश दे सकता है। अभी यू कैन सी है ना, प्रॉफिट यहाँ पे बिल्डअप होना चालू हो गया, तो उसी के लिए हम खेल रहे हैं ट्रैप के लिए, है ना। तो ये जो सेटअप है that is based on the concept of market trap, कि अगर इसने ट्रैप किया है सही में तो छोटे रिस्क में हम लोग वहाँ पे ट्राई कर रहे हैं कि होल डे फिर मोमेंटम मिल सकता है and target will be around thirty nine seven hundred, thirty nine five hundred, क्योंकि फोर्टी थाउजेंड के ऊपर जाके मार्केट रिवर्सल दे रहा है तो बहुत तगड़ा वहाँ पे ट्रैप हो सकता है। डायरेक्शनल जिनको पुट बाइंग प्रॉपरली करनी है तो इसके फोर सेवेंटी के ऊपर क्लोजिंग आनी चाहिए बहुत तगड़ी, तो आपका तब स्टार्ट होगा। ये डेबिट बना के हम लोग थोड़ा सा पोजीशन पहले स्टार्ट कर रहे हैं कम रिस्क में, so that we can see ये मार्केट हमें ट्रैप किया है तो ये नीचे नहीं वापस पुट को वापस सेल नहीं, सेलिंग नहीं होनी चाहिए पुट्स में। अगर सेलिंग नहीं हो रही है तो ठीक है, टाइम लेगा तो भी चलेगा, बट सेलिंग नहीं हो रही है तो फिर सस्टेन हो रहा है ये पुट अपना प्राइस, मतलब ये 400 के ऊपर, 380 390 के ऊपर, तो फिर यहाँ पे जो है मोमेंटम एक सडन स्पाइक्स आने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि जो भी जिन्होंने भी पुट सेल किया है इनके स्टॉप लॉसेस सब इसके नीचे बैठे हैं, thirty nine eight hundred, thirty nine eight hundred से थर्टी नाइन नाइन हंड्रेड के रेंज के नीचे। तो उसको अगर स्टॉप लॉसेस खाने हैं तो वहाँ से एक आ, मारेगा एक व्हाट यू कैन से एक स्ट्रॉन्ग विक वहाँ से, मतलब एक स्पाइक लेके जाएगा ऊपर, स्टॉप लॉसेस खाएगा और फिर उसको कंसोलिडेशन करना है तो कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ से rising volume as we said pattern भी ब्रेक हुआ, ये नीचे जो डिपिंग वॉल्यूम था वो इस दो कैंडल्स ने ब्रेक किया, ठीक। तो इसलिए अपना डेबिट वहाँ पे एक होल्ड हुआ है। तो अल्टीमेटली मतलब AGGRESSIVE ट्रेड्स के लिए हमारे पास क्या है कि ये स्टार्टिंग का फाइव मिनट्स का ट्रेड है तो कोई रेफरेंस जोन्स हमारे पास क्लियर नहीं है, राइट। तो इसमें आपका रहता है कि ट्रैप आपको देखना पड़ता है कि मार्केट किसी को ट्रैप करके आ रहा है क्या, अगर वो करके आ रहा है तो फिर सेटअप चलने की पॉसिबिलिटी भी आपकी फिर बढ़ सकती है।
अगर वो ट्रैप नहीं कर रहा है तो उसको नहीं करना है ट्रैप अगर, तो वो यही घूमते रहेगा, यहीं पे टाइम पास करते रहेगा, up down up down up down जाके करते रहेगा। बट हमारा रिस्क क्लियर है कि उसने नीचे फिर डिप पुट्स में सेलिंग वापस नहीं आनी चाहिए। अगर पुट में सेलिंग आ रही है या बाइंग वॉल्यूम रिड्यूस हो रहा है तो मतलब वो ये वो ट्रैप नहीं है। ट्रैप करेगा तो रुकेगा नहीं, वो फटाफट नीचे आके लोगों को स्टॉप लॉसेस खा लेगा। बट उसको अगर नहीं खाना है तो ये ये पुट वीवैप के नीचे आ जाएंगे। कि मोमेंटम है तो कॉल्स भी वीवैप के ऊपर और इसके ऊपर चले जाएंगे, देन हमें एग्जिट ही करना पड़ेगा, राइट? बिकॉज जो ट्रैप का लॉजिक है वो मार्केट अभी फॉलो नहीं कर रहा है, राइट? तो ये सिर्फ जो है जिनको एक अंडरस्टैंडिंग है अर्ली मार्केट की और ट्रैप की, तो उनको ही ये सेटअप्स करना है। बाकी लोगों के लिए क्लियर है बेस बिल्डिंग हमने मॉर्निंग में डिस्कस किया, उसके बिना यहाँ पे कोई सेटअप ट्रिगर नहीं होगा प्रॉपरली, है ना, क्योंकि वो पूरा खिचड़ी वाला जोन है। एक दो कैंडल में ही आने वाला है पुश अगर आएगा तो। ये इसके बाद इसके बाद दो तीन मैक्सिमम नेक्स्ट फिफ्टीन मिनट्स में पुश आ जाना चाहिए बिफोर अर्ली क्लोज होती है। अर्ली क्लोज होने में अभी पंद्रह और दस पच्चीस मिनट है, तो उसके पहले वो पुश आना चाहिए, क्योंकि अर्ली फिर वो अच्छी बनाएगा, राइट? पूरा एक डोमिनेंस दिखाएगा अर्ली में। तो टाइम अपने पास उतना ही है, उतना टाइम में आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा है टाइम पास हो रहा है वो सब है, तो then we will we can also go for neutral system. फिर उसके बाद जो भी एक हमारा एक मोमेंटम रहेगा वो एक अगर नहीं आ रहा है तो ये सिस्टम से हम लोग थोड़ा सा न्यूट्रल सिस्टम से we will try to get something. अब उसकी quantity will increase slowly slowly, but <clears throat> वो तभी इंक्रीज करेंगे जब एक प्रॉपर उसका वहाँ से एक कंफर्मेशन हो जाएगा कि उसको नहीं जाना है। अभी अर्ली कैंडल क्लोज होने में अभी पंद्रह मिनट और है, लास्ट लास्ट में एकदम से मोमेंटम आ जाता है। और ये भी अगर प्रीवियस डे लो के नीचे क्लोजिंग दे रहा है, फोर हंड्रेड के नीचे ये पुट क्लोजिंग दे रहा है दो, और ये ऊपर भाग रहा है ये फोर फोर्टी थाउजेंड के ऊपर, क्योंकि ट्रैप है तो फोर्टी थाउजेंड के ऊपर बार बाद में वापस अभी टाइम पास करने नहीं जाना चाहिए उसको। अब चालीस हज़ार के ऊपर और जा रहा है, वो बोलेगा कि भाई चलो अभी और टाइम पास है, तो किसी को ट्रैप नहीं कर रहा है, सबको एग्जिट का मौका मिल रहा है, राइट? तो उसको ट्रैप करना है तो बिना फोर्टी थाउजेंड के ऊपर उसने डब्ल्यू आर सी बना के तुरंत वहाँ से नीचे विक मारे, फिर उसके बाद जो करना है वो करेंगे, राइट? बट ऑलरेडी हमने उसको आधा घंटा दे दिया है अभी सेटअप से, एक दो तीन चार पाँच कैंडल हो गई, पच्चीस मिनट हो गए। तो टाइम फिर मोमेंटम का जो रहता है वो अगर इतना टाइम ले रहा है तो फिर थोड़ा सा मतलब चीज़ें we have to be kind of cautious, तो इसीलिए न्यूट्रल सिस्टम वहाँ पे डाल दिया। जाना है तो जाएगा अभी, नहीं जाना है तो टाइम पास करेगा, बेस बिल्ड करेगा, हम वापस री एंटर कर सकते हैं, राइट? मार्केट में री एंट्री का कोई कॉस्ट नहीं लगता है, we can always re enter.
If it is not willing, right, कि उसको अभी नहीं जाना है, हो सकता है सेकेंड हाफ में जाए, फिर वो टाइम पास करे, बेस बिल्ड करे, है ना। इसलिए दो चीज़ें क्लियर है, अगर आएगा तो अभी आएगा, अभी इसने पंद्रह मिनट में वापस नीचे से एक विक बना दिया तो वो थोड़ा सा अपने आप को ही मार्केट डिसाइड नहीं कर पा रहा है क्या, है ना। But still one hour fifteen minutes are there, next fifteen minutes candle is important. अगर वो पुश कर पाती है तो मोमेंटम आएगा, अगर नेक्स्ट फिफ्टीन मिनट्स कैंडल फोर्टी थाउजेंड के ऊपर भाग जाती है और चले जाती है वो फ्यूचर में भी, राइट, और अपना स्पॉट में तो फोर्टी थाउजेंड यहाँ पे है, तो अगर वो भाग जाता है फिर जो चीज़ है मार्केट में वो जो मोमेंटम डाउन साइड था वो नहीं बिल्ड हो पाया है प्रॉपरली, और अभी भी जो पुट सेलर्स है they are not willing to let the market मतलब go in the opposite direction, right. तो वो अभी नहीं आएगा तो सेकेंड हाफ में आएगा, या तो वो वापस बेस बिल्ड करके ऊपर भागेगा, तो हम उसके हिसाब से will be ready. But this is since it's a setup based on five minutes and it's a momentum based buyers रहेंगे पुट साइड के, they should be able to pump the price above four seventy. उसके लिए वो एक उनके लिए एक बैरिकेड है अभी के लिए, फर्स्ट हाफ के लिए, इस मोमेंटम के लिए। If they are not able to pump, फिर धीरे धीरे पुट सेलर्स का कॉन्फिडेंस विल बी हाई कि कोई आ नहीं रहा है अपोजिट बंदा कोई, वापस उसको नीचे रिट्रेसमेंट कराने लेके जाएंगे। हाँ, तो fifteen twenty minutes is very important for our debit system. देना है तो अभी देगा, नहीं देना है तो टाइम पास वो कराएगा, बेस बिल्ड कराएगा, और फिर वो सेकेंड हाफ में कोई डायरेक्शन जहाँ उसको लेनी है वो लेगा, है ना? चलो तो बी रेडी। अभी अगर ट्रैप कैसे है तो नेक्स्ट दस पंद्रह मिनट जो हम बार बार रिपीट कर रहे थे अब आना चाहिए। बहुत अटेम्प्ट हो गए ऊपर नीचे, सही में ट्रैप है तो नेक्स्ट कैंडल में आपको एकदम से दिखेगा एकदम स्पाइक धार से वो फटाफट नीचे एकदम पुश कर मारेगा मार्केट, राइट। तो रेडी रहो जिनका भी है प्रॉफिट बुकिंग के लिए ज़्यादा टाइम मार्केट शायद ना दे, है ना। वॉल्यूम बट बिल्डअप नहीं है, बट अभी नेक्स्ट इसमें आना चाहिए अगर ये ट्रैप है। टाइम पास चल रहा है तो फिर वो टाइम पास ही करेगा तो वापस ऊपर ये पुश कर देगा। तो अभी हमारा एस एल ट्रेल हो गया थर्टी नाइन, फ्यूचर में थर्टी नाइन नाइन सेवेंटी के ऊपर मार्केट जा रहा है तो एग्जिट, राइट, डेबिट में, और नहीं जा रहा है तो बहुत बढ़िया फिर।
चलो वापस उस जोन पे आ गया है मार्केट, 450 460 पे पुट आ गया। अब करना है ब्रेक, क्योंकि स्टॉप लॉसेस पड़े तो स्पाइक ही मारेगा वो, आराम से नहीं जाएगा, एक सीधा विक मारेगा धाड़ से एकदम ऊपर अगर उसको जाना है तो। 470, 80, 500 तक भी वो विक आ सकता है। कितना बड़ा विक देगा वो मार्केट डिसाइड करेगा, राइट। आ गया 407, 462 एक्सपेक्टेड है अभी विक। यहाँ पे स्टॉप लॉसेस को खाने के लिए वो विक मारेगा। बस ये 470 वाला बैरिकेड वो तो टूटना बेचारे से ये टूटना चाहिए, है ना, तभी वो कर पाएगा प्रॉपरली। हाँ चलो तोड़ा है अभी 470 के ऊपर। अभी देखो विक एकदम से मार्केट में वहाँ पे आएगा। अब ये सडन डिप क्लोज के बाद उसको देना चाहिए। आर्ली ने भी नीचे से विक नहीं बने, विच इज़ गुड। अब ये बस सस्टेन हो जाए इसके ऊपर, क्लोज दे दे तो मार्केट में फिर एक नेक्स्ट धड़ाम से जो पुट सेलर्स है वो पैनिक में निकलेंगे, है ना। थोड़ा सा पैनिक अभी आ गया उनके इसमें कि मार्केट जा रहा है, कॉल भी यहाँ पे वॉल्यूम बिल्डअप इंपॉर्टेंट है अभी नेक्स्ट 2 मिनट में। तो अपना पुट डेबिट के लिए सही है, जितना कर रहा है पैनिक थोड़ा कराओ, पैनिक मार्केट को निकालो उनको, और फिर एक क्विक मारा तो वहाँ पे वो आएगा। अगर वापस ये पुश कर रहा है, क्लोजिंग नहीं दे पा रहा है, तो टाइम पास मोड मार्केट का चालू रहेगा। तो ये लास्ट नेक्स्ट 5 मिनट, तो इसलिए यू कैन सी वो टाइम price action अपने को वो भी बताता है कि कब वो मूव आना है। इसलिए मैं बोला फर्स्ट 1 आवर में अपने को वो मिलना की प्रोबेबिलिटी है, चाहिए तो, और वो दे रहा है बराबर, राइट। तो हम तुक्केबाजी नहीं कर रहे, प्रॉपर लॉजिक के हिसाब से आपको वो प्रॉपरली अंडरस्टैंडिंग मार्केट कराता है। इफ यू नो कि आप क्या देखना चाह रहे हो, आप क्या क्या लेना है ट्रेड, वो किस लॉजिक से ले रहे हो, दैट यू कैन सी. तो बढ़िया अभी प्रॉफिट जो है अपना दे रहा है पुट डेबिट के हिसाब से 1400-1500 का प्रॉफिट वो दो लॉट में आराम से आपको आ, वो दे रहा है, राइट। तो ये मैं कम कैपिटल के हिसाब से उतनी पोजीशन ले रहा हूँ, right. You need to understand यहाँ पे जो क्वांटिटी है कम कैपिटल वालों के, के लिए लेना है, सो दैट दे कैन वहाँ पे साथ में भी दे कैन डू कि क्या हो रहा है, क्या चीज़ है वहाँ पे, नहीं? तो उतना ही मार्जिन के हिसाब से I am taking that positions for you guys, right. तो डेबिट के लिए उतना इजीली हो जाता है वो। तो अराउंड एक मिनट है, लेट अस सी एक डेढ़ मिनट में अगर ये डब्ल्यू आर सी बन पाया तो ज़बरदस्त हो जाएगा फिर तो। ये डब्ल्यू आर सी बनाना है बस उसको अभी। इसके नीचे तो विक मारा है उसने, मज़ा आएगा जब ये थर्टी नाइन एट हंड्रेड के नीचे विक मारेगा, क्योंकि यहाँ ये जो बेस है ये पूरा उसके नीचे बैठा, फिर सडनली एकदम थर्टी नाइन सात सौ पॉइंट का है, और ये भी पाँच सौ सत्तर से फिर फाइव, सॉरी चार सौ सत्तर से फाइव थर्टी, फाइव फोर्टी तक फिर एक बड़ा विक्स मार सकता है, राइट। तो अब, अब नेक्स्ट है ये, ये वाला एरिया, तो थोड़ा सा पुश आ जाए, डब्ल्यू आर सी बने, एक मिनट है, वापस ये भी क्लोज दे दे अच्छे से चार सौ सत्तर के ऊपर, अभी तक सस्टेन कर रहा है, which is very good, excellent है हमारे लिए, वैसे ही चाहिए हमको, राइट। तो हाई पे क्लोज हो रहा है तो फिर तो बहुत ज़बरदस्त है फिर, और कुछ और कुछ नहीं चाहिए फिर, राइट। तो बस रेडी रहो वहाँ पे बुकिंग के लिए, जिन्होंने वहाँ पे, अ, सेटअप को लिया है, वॉल्यूम भी बिल्ड हो रहा है विच इज़ गुड, ये भी फैक्टर हमारे इसमें प्ले कर रही है। बीस सेकेंड है, राइट, ट्वेंटी सेकेंड्स टू गो। तो मोमेंटम पाँच मिनट में trading कर रहे हो तो आपको वो बुकिंग भी फास्ट और execution, execution speed should be good, तभी वो हमें मज़ा आएगा, राइट। तो यू कैन सी ये चौदह सौ पंद्रह सौ दो लॉट में हमने किया, सिंपल लॉजिक, स्लो कम स्टॉप लॉस में हम वहाँ पे काम कर रहे हैं। लॉजिक आपको मैंने इस मॉर्निंग में ही समझा दिया था, और अपना वहाँ पे देन चलो बी रेडी बुकिंग के लिए, बी रेडी, अगर विक मारेगा तो बी रेडी, राइट। अभी अच्छा क्लोजिंग दिया विच इज़ गुड। अब प्रीवियस डे वीवैप के नीचे मार्केट, मतलब जो अपना ये है, ये फोर सिक्सटी फाइव के नीचे मार्केट नहीं आना चाहिए, तब तक अब पाँच सौ या उसके ऊपर जा रहा है, यहाँ पे ये इस रेंज में आ रहा है, तो फोर नाइन्टी के ऊपर आपका पहला टारगेट आ गया, तो बुक कर लो उसको फोर नाइन्टी के ऊपर, है ना। चलो चला गया, फाइव हंड्रेड आ गया अभी, तो हम लोग उसमें से आप ठीक है, तो ये इस तरीके से आपको देखो प्रॉपर सेटअप पुट बाइंग अपना क्लियर था, डेबिट बनाया क्योंकि मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक नहीं किया, एंड देन क्लियर था कि करना क्या है, right. So that is how in a way
Yes.
you will make money in the market. बाकी वो फालतू की चीज़ें कि जो चीज़ें सिखाते कि इंडिकेटर क्या है, वो क्या बोल रहे हैं, वो काम नहीं करता है। यू शुड अंडरस्टैंड कि वो करंट फ्लो क्या चल रहा है मार्केट में। अगर ये ट्रैप है तो हमने उसके हिसाब से ट्रेड लिया और वो ट्रैप केस वर्क कर गया, अब उसने स्टॉप लॉस खा लिए, अब बाकी की जो चीज़ें हैं उसको जो करना है वो करेगा। ये देखो प्रॉफिट भी अपना राइज हो गया, राइट। ये न्यूट्रल सिस्टम ये बुक कर लिया, इसका एक एक लॉट बुक कर लिया अपन ने, बाकी भी आप क्या अराउंड छोड़ देंगे अभी सिंपल। ये वाला देखो, ये न्यूट्रल सिस्टम भी पैसा दे रहा है चार सौ रुपये, उसका वो रीज़न है, बट अभी उसको एग्जिट कर देंगे क्योंकि मार्केट डायरेक्शनल पकड़ रहा है तो न्यूट्रल को रख के अभी मतलब नहीं। तो ये अभी भी फिर भी अपने को फाइव हंड्रेड वगैरह प्रॉफिट है। तो बात उसका सिंपल है कि न्यूट्रल तो हमने इसीलिए लिया था कि जब तक डायरेक्शनल ना मिले तब तक। अब उसको ज़बरदस्ती कैरी करके मतलब नहीं, क्योंकि इफ़ आज ऐसा दिन है कि मार्केट ने अगर यहाँ से पूरा डाउन मूव स्टार्ट कर दिया तो ये 440 के नीचे ये पुट आइडली आना नहीं आएगा अभी, राइट। 440 के नीचे uh, ये पुट, क्योंकि ये इन द मनी है तो इसमें डीके का तो कोई लॉजिक नहीं बैठने वाला है, उतना ज़्यादा डीके तो ये करेगा नहीं, राइट। और ये मार्केट ने आइडली इसके ऊपर नहीं आना चाहिए। अब ये जो पूरा जो बखेड़ा बनाया है उसने, पूरा कचरा थर्टी नाइन नाइन सिक्सटी से थर्टी नाइन नाइन हंड्रेड, क्योंकि अब पुट सेलर्स को पैनिक करवा दिया। तो टारगेट था, टारगेट देखो ये एरिया था, हमने बोला यहाँ पे खा लिया उसने, इन दोनों के स्टॉप लॉसेस खा लिए। अब ये टारगेट है। अब असली जो मज़ा आएगा या असली जो उसको जर्नी रहेगी, जो ऑप्शन प्राइस 600 700 भी जा सकता है, वो फिर इसके लिए अब वो चीज़ होगी, उसके लिए टाइम लग सकता है, राइट। वो मार्केट अपने टर्म्स पे करेगा, शायद हो सकता है कि वो ना भी दे, बस यही पे देके रिवर्स हो जाए, बट अपना जो काम था, राइट, व्हाट वी सेटअप में हम जिस लॉजिक से एंटर किए वो उसने अपना मिशन सक्सेसफुल वहाँ पे करवा दिया। तो that is the main reason. Again you can see अभी प्रॉफिट अपना बढ़ ही रहा है, तो विच इज़ गुड। तो ये छोटे अकाउंट्स में आपको अगर कोई एक डेढ़ लाख दो लाख के साथ ट्रेड कर रहा है, उसका ढाई तीन हज़ार भी प्रॉफिट हो रहा है तो उसके लिए इट इज़ बहुत बढ़िया है, राइट। तो दैट दैट एक सिस्टमेटिकली धीरे धीरे आपको वहाँ पे ड्राइव करना है। अभी हम तीन हज़ार की तरफ भी मूव हो जाएंगे, बाकी मार्केट के मर्जी के हिसाब से वो कितना देना चाहता है। अठारह सौ दो हज़ार तक का, दो हज़ार तक का प्रॉफिट, दो हज़ार से ऊपर चला गया था प्रॉफिट वहाँ पे, जब इसने एक अभी जैसे अभी यू कैन सी है ना, अठारह सौ दो हज़ार के ऊपर वहाँ पे प्रॉफिट उसका है। तो यहाँ पे हमारे ऑर्डर्स का भी है, ये हमने कब एग्जीक्यूट किया है ना, तो अपना दो सौ चौदह का टू फिफ्टी फाइव फोर्टी पॉइंट्स यहाँ पे हमने लॉस किया, और यहाँ पे अराउंड एट्टी टू एटी फाइव पॉइंट्स का गेन किया, तो फोर्टी फाइव पॉइंट्स का हमें गेन मिल गया, राइट। अभी यू कैन सी अच्छा खासा वहाँ पे एक मूवमेंट आ रहा है मार्केट में।
तो this is the main reason कि ये ट्रेड था, क्या था, टाइम लिया उसने, बट हमारा टाइम के हिसाब से भी क्लियर था कि हम कब तक वेट करेंगे and what we need to do. तो that's it, our good trade is done. अब इफ द ये पूरा डेली का ट्रैप है तो पूरे दिन मार्केट उस लेवल के ऊपर नहीं आने वाला अब, राइट। अब जितना जाना है चले जाओ भाई, अब उसके लिए खुला है। स्टॉप लॉस हमने 465 के नीचे डाल दिया है, यहाँ पे मैं अलर्ट डाल दूंगा अभी 465 के नीचे मार्केट आ रहा है तो चले जाएगा। अभी देखो वापस it is going. So this is how you ride the profits. अब ये प्रॉफिट्स हमारा बढ़ते रहेगा, that is how you will ride it properly, है ना। उसके हिसाब से हम राइड करेंगे। फिर देना है तो देते रहेगा भैया, जितना देना है उसके जितने नसीब में है we can do, right. And वो हमारा बढ़ते रहेगा फिर। तो यहाँ पे अलर्ट uh, डाल दो क्योंकि जिनके पास है Fyers में वो भी फंक्शनलिटी अलर्ट की, तो चलो अलर्ट डाल देते। कहाँ गया अलर्ट का, थर्टी फोर्टी थाउजेंड का अलर्ट डाल देंगे यहाँ पे, फोर्टी थाउजेंड, अरे बी डालना पड़ेगा, forty thousand, right, forty thousand put greater less than equal to करना है अपने को, फोर सिक्सटी फाइव डाल के कर दो। चलो ये आ गया अलर्ट। अगर ये बजेगा अलर्ट तो यहीं पे पॉपअप हो जाएगा, नहीं बजेगा तब तक तो हमारा ट्रेलिंग हम लोग करेंगे। कंजर्वेटिव को निकलना है तो निकल भी सकते हो, वो आपके ऊपर है, क्योंकि ये टारगेट जो था ये आ गया यहाँ पे, राइट। ये वाला जो था थर्टी नाइन सेवन हंड्रेड, तो you can also निकल सकते हो। जिनको रुकना है वो फिर फोर सिक्सटी फाइव के नीचे स्टॉप लॉस रख के रुकना पड़ेगा। बट अच्छा खासा गेन एक hundred point from a time of entry, वहाँ से कम से कम you can see ninety to hundred points का गेन मिला है, राइट। डिपेंडिंग करता है किसी की एंट्री यहाँ पे हुई होगी फोर फोर्टी पे, किसी की फोर थर्टी के अराउंड हुई होगी, किसी की फोर ट्वेंटी फाइव के अराउंड हुई होगी, वो वो उस मैटर नहीं करता। बट किसी को अस्सी पॉइंट मिले, किसी को सौ, डिपेंडिंग आपका एग्जीक्यूशन कहाँ पे हो, सबका अलग अलग रहेगा। लॉजिक के हिसाब से ये जोन एग्जीक्यूशन का ही है, ये अपना पूरा एरिया था एग्जीक्यूशन का जोन, यहाँ पे एग्जीक्यूट हो गया। स्टॉप लॉस भी छोटा था, तो उसके हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड अब देखेंगे तो हार्डली थर्टी पॉइंट्स के रिस्क में हमने more than hundred, ninety to hundred points is what we have count more और लेस अचीव्ड। बस दैट्स इट, ठीक है। अपना काम वहाँ पे हो गया था, ठीक है। और that is how actually trading आपको करनी चाहिए। उसके फ्लो को समझो, वो क्या कम्युनिकेट करना चाह रहा है मार्केट उसको समझो, रिस्क मैनेज करो and then be patient for your trade to. हमने पैनिक नहीं कर यार नीचे आ रहा है, दो बार अटेम्प्ट किया, डबल टॉप बनाया, ब्रेक करो करो, इफ ये सब चीज़ें दिमाग में भी रिन का, राइट। क्षितिज है 325 पे है, चालीस हज़ार भी पाँच सौ पे गया, होल्ड क्या करना है अभी, अब उसको निकालो, प्रॉफिट लॉक करो और उसको डेबिट बना दो अगर नेकेड बाई किया हुआ तो। तो you always 200 पॉइंट दिया है तो क्या हज़ार पॉइंट थोड़ी मार्केट देगा, पीडीएच पीडीएल के बीच में ही है। It is not if the market is below PDL तो, तो ठीक है, पीडीएच पीडीएल के बीच में तो प्रॉफिट लॉक करना ही है और रिमेनिंग क्वांटिटी उसको you have to kind of let us say कि आपको वहाँ पे उसको डेबिट बना के उसको हेज कर लो, प्रॉफिट को लॉक कर लो, या 460 के नीचे ट्रेल करो, बस दैट्स इट। अब वो जाएगा तो जाएगा कि if it's a sideways market वो यही घूमते रहेगा, इसके नीचे नहीं जाएगा, 39727, राइट। तो ज़रूरी नहीं है कि ये बहुत बड़ा मूव आए, जो उसको देना है तो वो देगा। अब पूरा जो है मार्केट के ऊपर है उसको कितना मूव करना, राइट। बट जितना हमें चाहिए था फर्स्ट टारगेट उतना दे दिया। अब आर्ली कैंडल ने भी लास्ट लास्ट में यू कैन सी बना दी थी, विक ऑन बोथ साइड्स लिखा है, तो ये अब अपना स्टेटमेंट कैंसिल हो गया क्योंकि इनडिसीजन का भी कैंसिल हो गया। तो 7 मिनट थे तब बनाई थी, बट जैसी आर्ली बन गई अपना वो प्रॉपर बन गया। तो अब इनडिसीजन नहीं दिया उसने, विक बना के डोमिनेंट क्लोजिंग दी थी नीचे, तो मतलब इसीलिए वो ट्रैप जो है केस है वो वहाँ से फ्रूटफुल हो गया अपना। अब असला असली स्पाइक आएगा 700 के नीचे, 39,700 के नीचे फ्यूचर का जो है स्पॉट भी चले गया ना उसके नीचे, हाँ स्पॉट का 39,600। जब इसके नीचे जाएगा ना तब यू विल सी ज़बरदस्त स्पाइक आएगा and that this trade will then become a jackpot for us. फिर तो जैकपॉट ही बन गया वो, क्या है फिर उसमें, राइट। तो कंजर्वेटिव कंप्लीट एग्जिट है ना, आ, क्योंकि आपका टारगेट आ गया। AGGRESSIVE ट्रेल करो 460 के अराउंड आपका, आपको ये पूरे दिन के लिए अब ये स्टॉप लॉस रहेगा क्योंकि रिमेनिंग क्वांटिटी फिर कॉस्ट पे रखनी चाहिए, उसके हिसाब से फिर निकल लो।
और कंप्लीट price action वाले जिनको सीखा है वन मिनट का स्ट्रक्चर से ट्रेल करो, है ना, तो बस जाएगा जाएगा 600 तक नेक्स्ट जा सकता है। बस ये ब्रेक हो जाए तो फिर समझ लो मज़ा ही मज़ा आएगा एकदम, बहुत ज़बरदस्त स्पाइक आएगी उसमें। And then that how option buying trades ऐसी इस तरीके से वो जैकपॉट बनता है। बस ये ब्रेक होना चाहिए 39600। अब वो ऊपर वाले की मर्जी है, उसको करना है कि नहीं करेगा, बट अभी तक साथ दिया तो थोड़ा और सब लोग मिलके पूजा पाठ करेंगे तो ये भी ब्रेक हो जाएगा। यहाँ तक तो आ गया फुल, अभी टेस्ट हो गया पूरा, ये लेवल टेस्ट हो गया। बस अब इसको ब्रेक करने की ज़रूरत है। ये एक बार हो गया तो ये सर एकदम 50-60 पॉइंट का स्पाइक मारेगा। ये, ये आखिरी जोन है जहाँ स्टॉप लॉस बैठा होगा आ, पुट सेलर्स का। इसके नीचे तो पूरा खाई है मतलब, क्योंकि वो पूरी एक फिफ्टी फाइव मिनट्स की कैंडल है ये, बड़ी सी एकदम 400 से 250 पॉइंट की कैंडल है। तो बस ये एक बार ब्रेक हो जाए तो बढ़िया। बाकी अपना प्रॉफिट यू कैन सी अब ये 3000 टच कर गया, ठीक है, स्मॉल अकाउंट का जो प्रॉफिट है। दैट इज हाउ सिंपल, मतलब दो लॉट में ट्रेड करके भी you can make good profit. And that ये प्रॉफिट हेज का है, ये नेकेड ऑप्शन का नहीं है। तो मेरा बताना ये था यहाँ पे, राइट, नेकेड बाइंग नहीं है, ये हेज है। हेज में भी प्रॉफिट होता है अच्छा, है ना। तो ये जो है you have to be, but पता होना चाहिए काम कैसे करना है, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। चलो अभी कितना है, दो मिनट है, चलो बस आ जा भाई नीचे दो मिनट ये कैंडल के बाद असली मज़ा फिर उसके बाद आएगा। 600 के अराउंड हो गया तो फिर आप बुक भी कर सकते हो। एंड uh, बढ़िया, ये ये एक, एक दिन ऐसा ये डायरेक्शनल दिखाना था मेरे को, और लग भी रहा था कि आज जैसे ओपनिंग हुई दिखा सकता है, बट uh, चलो मार्केट अपने पे वेरी काइंड की वो जल्दी दे दिया उसने, वेट नहीं करा है सेकेंड हाफ तक, नहीं तो वो मज़ा नहीं आता। फर्स्ट हाफ के ट्रेड फर्स्ट हाफ में मिल गया तो वो पर्पस फुलफिल हो जाता है फिर। चलो ये 560 हो गए, 600, बहुत बढ़िया उसने अराउंड मतलब 30 पॉइंट पे अभी कम से कम पकड़ लो 120, 130, वन एस टू फोर का रिस्क रिवॉर्ड मिल गया। और जिन्होंने नेकेड बाइंग किया उनको तो अब ये प्रॉफिट बुक करी है तो बंद करके छोड़ दो मार्केट को, हो गया आपका कोटा एक दो दिन का, अच्छा खासा उसने प्रॉफिट दिया। चलो ये आ गया नीचे, फ्यूचर पहले आ गया, स्पॉट थोड़ा नखरे कर रहा है ये, तो वही रहता है, ये फ्यूचर कभी कभी आ जाता है, स्पॉट मेन तो स्पॉट ही है अपना, स्पॉट नखरे कर रहा है बेचारा थोड़ा, आ जाएगा वो भी। चलो यस, बहुत बढ़िया। चलो अभी ये 600 के अराउंड तक, अब ये पूरा खाई अब कहाँ तक जाएगा वो मार्केट की मर्जी। एक ही कैंडल में आ गया तो समझ लो बल्ले बल्ले हो गई फिर तो। बस 50 सेकेंड्स है, एक अच्छी क्लोजिंग दे दे। नेक्स्ट जो है 39500 का एक बिग राउंड नंबर है, उसके पास लॉक कर सकते हो प्रॉफिट, है ना, तुम्हारी मर्जी, अपनी मर्जी, अपने हिसाब से, ग्रिड के हिसाब से खेलो आप सब। प्रॉफिट आ गया है 600 के अराउंड आ गया, तो अब अपने ग्रिड के हिसाब से आपको प्ले करना है। चलो 20 second, let us see W R C कैसे बनाता है हीरो। विक बना दिया, ठीक है। अब ये कैंडल के हिसाब से ऊपर स्टॉप लॉस ट्रेल करो अभी फटाफट, क्योंकि अब ये जोन पे आ गया, अब यहाँ पे नहीं, तो स्टॉप लॉस विल बी 39,654 अगर जिनका बाइंग है, नेकेड बाइंग। बहुत AGGRESSIVE ट्रेल करना पड़ेगा, बहुत अच्छा प्रॉफिट दे दिया, वो वापस नहीं लेना है, क्योंकि एक कैंडल अगर यहाँ से बनी तो वो डिप मार देगा। उसका रीज़न ये है विक्स ज़्यादा बढ़ा नहीं है अभी, एक पॉइंट ही है। देखो यू कैन सी एक कैंडल में देखो प्राइस कितना रिट्रेस हो गया, राइट, क्योंकि विक्स नहीं बढ़ रहा है उतना जितना चाहिए, 2-3% रहता तो मस्त गिरता, इसलिए कैंडल के आ गया वो ऊपर। तो जिनका नेकेड बाइंग है वो उनका ट्रेलिंग एस एल भी आप हिट हो गया, क्योंकि अच्छा प्रॉफिट हो गया तो उसको ज़्यादा ज़बरदस्ती और 70-80 पॉइंट का देके कोई मतलब नहीं है मार्केट का। बाकी उसको डेबिट बना दो या तो या तो एग्जिट कर दो, दो ऑप्शन रहते हैं जिन्होंने नेकेड बाइंग करी रहती है, राइट। ठीक है, चलो ठीक है फिर, है ना, वन गुड ट्रेड अभी हो गया अपना। अब इसके बाद वो टाइम पास करेगा, क्या करेगा अपने को वो मार्केट डिसाइड करेगा। बट 465 के जब तक ऊपर रहेगा तब तक momentum will be there on the puts. और सिंपल जिनका कैपिटल था वो कॉल सेल भी कर सकते थे, दोनों में से एक चीज़ जो करनी है जो सूटेबल अपने कैपिटल के हिसाब से करो। इट इज़ बाइंग के लिए पेशेंस ज़्यादा लगता है, वेट ज़्यादा करना मतलब करना पड़ता है अच्छे सेटअप के लिए। और मार्केट क्योंकि you have to place मार्केट के क्लोज खेलना पड़ता है, है ना। तो वो डिफरेंस है कि बाइंग और सेलिंग में माइंडसेट का। चलो ओके फिर, है ना, थोड़े टाइम के लिए अभी म्यूट हो जाऊंगा। कंटिन्यूसली एक घंटे से अपन डिस्कस कर रहे हैं, तो आपको पता है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कहाँ रखना है एंड उसके हिसाब से अभी ग्रेड के हिसाब से करो। कहाँ बुक करना है ये क्वेरी मत पूछो, जिनको सीखे है ऑलरेडी कंप्लीट प्राइस एक्शन उनको पता है कैसे बुक करना है, तो वो चीज़ अभी ऑलरेडी क्लियर है, बता दिया है मैंने मल्टीपल टाइम्स, है ना। तो अपने हिसाब से वहाँ पे बुक करोगे, है ना। ऑलरेडी कंजर्वेटिव का तो एग्जिट हो ही गया, अब AGGRESSIVE उनको ट्रेल करना है तो अभी अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो अभी बुक करो, 465 के नीचे रखना है तो रख लो, डेबिट करना है डेबिट करो। अब वो जो रहता है वो अपने अपन कितने पे खुश है, है ना। किसी को आप एक नॉर्मल अच्छी चॉकलेट दोगे उससे भी खुश है, किसी को बोलेगा नहीं मेरे को ब्रांडेड ही चाहिए, मेरे को इतना ही चाहिए, मैं खुश नहीं हूँ। तो सबका अपना अपना एक्सपेक्टेशन होता है, दूसरों से कंपेयर मत करो, अपने कंफर्ट जोन में जितना आपको चाहिए मार्केट ने दे दिया है, जितना अपने कंफर्ट जोन में आपको बुक करना है उतना आप करो क्वांटिटी के हिसाब से, है ना अपने, ठीक है। बट ये प्रॉफिट अगर कोई लॉस में कन्वर्ट कर रहा है ना तो फिर वो मतलब फिर समझ लो कि आपका डिसिप्लिन में बहुत बड़ा इशू है, है ना। इतना बढ़िया प्रॉफिट आपको वापस भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि रोज़ रोज़ मार्केट ऐसे ट्रेंडिंग मूव्स नहीं देने वाला, ठीक है। तो ये होता है इसका आज का जो है ट्रैप केस है वो, ठीक है। चलो ओके, तो यू कैन सी 500 के नीचे आ गया एंड <clears throat> वॉल्यूम्स भी अभी ख़त्म हो गए, तो अब वो घूमते रहेगा थोड़ा सा टाइम पास, ऊपर नीचे ऊपर नीचे वॉलेटिलिटी मारेगा, बट पुट साइड जो बाइंग वॉल्यूम्स है वो रिड्यूस हो गए। तो इसका मतलब ये नहीं कि मोमेंटम चेंज हो गया, इसका मतलब ये है कि जो पेस आ रहा है, अब वो फास्ट बॉलर की तरह जा रहा था, अब उसका पेस हो गया स्लो बॉलर की तरह हो गया वो, है ना। मोमेंटम उसका चेंज तभी होगा जब ये ये पूरा इसके जोन के नीचे आएगा 470 460 के नीचे, तब वो फिर सेलर्स वापस एक्टिवेट होंगे। अब सेलर्स एक्टिवेट नहीं होंगे अभी इतने, अभी वो थोड़े से देख रहे हैं कि मार्केट में जो भी ये नीचे ले जाने वाला जो बैंक निफ्टी को गिरा रहा है वो कितना पावरफुल है, राइट। तो जब ये पूरा वापस 39,900 वगैरह के ऊपर ये जितना भी डाउन मूव है पूरा एब्जॉर्ब हो जाएगा, उसके बाद ही यहाँ पे एक जो है पुट्स में फिर सेलिंग वापस रिज्यूम हो गया, है ना। तो अब जो मार्केट है वो डायरेक्शन वाला मार्केट प्रॉफिट लॉक कर लिया, अब नया कोई बाय करेगा तो वो गलत है, नई बाइंग नहीं देखनी यहाँ पे। अब जो रहेगा या तो न्यूट्रल भी नहीं देखना है यहाँ पे, क्योंकि अभी भी लोअर हाइज में चल रहा है, राइट। तो यू हैव टू, अभी के लिए we have to wait for the next direction to emerge, है ना। तो मैं हमेशा बोलता हूँ जो स्टूडेंट्स भी रहते हैं उनको कि सिर्फ 20-30% ही मार्केट काम का होता है अपना, 70-80% मार्केट मतलब it's like useless for traders. वो अगर आप इग्नोर करना सीख जाओगे तो मार्केट में आप बहुत इजीली प्रॉफिटेबल बन जाओगे, राइट। तो आप जो स्टार्टिंग का स्टार्टिंग के ये एक्चुअली वन टू थ्री फोर हमारा जो व्यू बना वो पहले चार कैंडल से व्यू बना, उसके बाद हम ट्रेड में एंटर कर गए, उसके बाद वो व्यू कंटिन्यूड है। तो ये चार कैंडल और अभी तक कितनी कैंडल्स हो चुकी है अभी पकड़ लीजिए तो दो घंटे मोर और लेस अपने होने आ रहे हैं। दो एक घंटे में पाँच मिनट की बारह कैंडल्स होती है, twelve candles you have in one hour, so two two hours means it's like a twenty four candles. So out of twenty four candles only and only first four candles were important. अब परसेंटेज टर्म्स पे करके देखो तो it is like one sixth, है ना। तो आज का इतने कैंडल्स बनाए, but to form a logic and form a view out of twenty four candles only four candles were important was, rest were not important. Rest ने सिर्फ अपने को टारगेट दिया, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। बट जहाँ पे हमने स्ट्राइक किया और जिस लॉजिक ने हमको स्ट्राइक करवाया वो इम्पोर्टेंट है। सो वन सिक्स मतलब आप अगर जो है अराउंड कर लोगे सिक्सटीन परसेंट, हंड्रेड वन सिक्स अगर आप करोगे परसेंटेज टर्म में तो सत्रह परसेंट मैक्सिमम आता है, राइट। तो सत्रह percent market was actually important to us ये दो घंटे में। तो ये चीज़ें आपको कोई सोशल मीडिया पे कोई नहीं पढ़ाएगा। मैंने आज तक, मुझे तो कोई ऐसा अब तक मेंटर मिला नहीं कि जो ये चीज़ सिखाता है वो इस तरीके से। मार्केट एक्चुअली ये ऐसे ही आपको देखना पड़ता है, राइट। बाकी सिर्फ क्या सिखाएंगे, बस ये ये देखो, किसी भी मार्केट में साइडवेज भी रहेगा तो भी पैटर्न देखो, उसमें ये देखो। और साइडवेज मार्केट में यूजलेस है, उसमें दिमाग क्यों अपना ख़राब करना है जब वहाँ पे कुछ है ही नहीं डायरेक्शन के लिए। जब डायरेक्शनल मार्केट आएगा वो आपको बताएगा वहाँ पे कि मैं डायरेक्शनल जा रहा हूँ, मैं ट्रैप कर रहा हूँ, तो बताएगा वो, है ना। अगर ये सेम केस यहीं पे मार्केट खुलता और रहता तो हम ये ट्रेड नहीं लेते, यहीं पे खुलता यही टाइम पास करता तो नहीं लेते, क्योंकि उसने पहले फोर कैंडल्स में वैसा उस तरीके का जो ट्रॉप ट्रैप लॉजिक अपना सेटअप है वो फुलफिल किया, इसीलिए वो ट्रेड ट्रिगर हुआ है, राइट। एंड कंटिन्यूड वहाँ पे अभी तक वो लॉजिक चल रहा है, राइट। तो ट्राई टू अंडरस्टैंड कि वहाँ पे हम लोग मार्केट में ट्रेड करना है तो आप टिप्स प्रोवाइडर्स या जो आपको शॉर्टकट चलो मैं फार्मूला बताऊँ वैसे करोगे तो नहीं है, उस उसके फ्लो को जब तक आप नहीं समझोगे और price action के अलावा इंडिकेटर और कभी मार्केट का फ्लो नहीं समझा सकते, क्योंकि साइडवेज में भी इंडिकेटर डायरेक्शनल देते रहेगा वो, जो वहाँ पे फेल हो जाते हैं इंडिकेटर साइडवेज मार्केट में बहुत मिजरेबली फेल हो जाते हैं, राइट। इसीलिए उनकी एक्यूरेसी फिफ्टी परसेंट है और हम जो ट्रेड करते हैं हमारी एक्यूरेसी सेवेंटी एट्टी परसेंट प्लस जाती है। उसका रीज़न है हर ट्रेड के पीछे एक लॉजिक होता है, वो आप फॉलो करोगे तो मार्केट में आप वैसे ही बाकी भीड़ से अलग हो, राइट। आप बाकी लोग से वैसे ही you are different from the crowd and then that is what is required actually to make money, nothing else is required, right. बहुत ज़्यादा फैंसी नॉलेज नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा फालतू का ज्ञानबाजी नहीं चाहिए, जितनी काम की चीज़ें आओ, जो सेटअप है वो उसके लिए वेट करो, देने दो, ट्रेड करो, पैसा कमाओ और निकल जाओ, राइट। सो That is why live sessions हम जनवरी से कर रहे हैं। किसी भी एक लाइव सेशन वीक में हमारी accuracy बिलो 80% डिप नहीं हुई है, right? Because we do not deal in number of trades, we always deal in quality of trades. और लास्ट जो अगस्त मंथ का लाइव सेशन था, वी अचीव 100%, वो फर्स्ट था, उसके पहले 100% मिला नहीं है। और यहाँ पे भी अभी तक हमने थर्ड डे अपना चल रहा है, अभी तक अपनी 100% एक्यूरेसी मेंटेन्ड है। तो 100% तो मतलब उसके लिए अटेम्प्ट नहीं करते। मेरा मेन रहता है कि 80% के ऊपर मिलनी चाहिए, सेवेंटी, मिनिमम 70% के नीचे हम डिप नहीं होने चाहिए, बस वो। बाकी वो मार्केट अब जैसे कभी-कभी आ, आ, वो का अच्छा आ, कर्म कभी कर लिया तो वो दे देगा 100%, दे दिया तो बहुत बढ़िया, मतलब हम कभी but we never attempt to reach 100%, ये चीज़ याद रखना है। आप trading में परफेक्शन आप 100% कभी नहीं अचीव कर सकते, right? Never ever try to reach कि मैं 100% मतलब मुझे मार्केट से चाहिए, राइट? क्योंकि वो नहीं मिलने वाला है, 100% नहीं मिलने वाला अपने को। तो इसीलिए जो चीज़ें अपना जो एक्सपेक्टेशन रहेगा it should be very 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 मतलब प्रॉपर एंड रियलिस्टिक। ट्रेड्स लेते रहो, अगर आपका टाइम सही चल रहा है तो मार्केट 100% भी दे देगा, अगर नॉर्मल टाइम चल रहा है तो 70% प्लस देना। मतलब हमें ये था कि वर्स्ट ऑफ वर्स्ट टाइम में 70% के नीचे नहीं जाना चाहिए। That is the best thing जो हम सेटअप से, और हम जो भी सेटअप मैं स्टूडेंट्स को भी सबको ही चैलेंज करता हूँ, आप जो सेटअप सिखाया उसको वीकली बेसिस पे या फिर मंथली बेसिस पे जो भी आप कर रहे हो, एक्यूरेसी उसकी आपको उतनी मिलनी है। लॉजिकली अगर आपने वहाँ पे ट्रेड किया है तो मार्केट पैसा देता ही है, उसको, उसको कोई लेना देना नहीं क्या करना है क्या नहीं, वो अपने टर्म्स पे देता है, राइट। तो हमने बुक किया, उसका भी रीज़न है क्योंकि अब ये इसके नीचे डब्ल्यू आर सी नहीं बना है तो अब उसका मोमेंटम स्लो डाउन हो गया। तो मोमेंटम भले ही वो ऊपर नहीं हो गया बट आपका विक्स भी गिर रहा है, तो ऑप्शन की वैल्यू गिरनी गिरनी है, राइट? विक्स गिर रहा है तो वो कहाँ से होल्ड करेगा, तो वो आ गया बेचारा पूरा, है ना, पूरा नीचे आ गया। That is why profit booking is also important, क्योंकि अब वो, अब वो साइडवेज टेरिटरी में जनरली आ गया। साइडवेज टेरिटरी में कैसे 5 मिनट का भी स्ट्रक्चर अभी भी लोअर हाई है, ये एक बार लोअर हाई ब्रेक करेगा तो 5 मिनट में वो साइडवेज जो मार्केट का है उसमें वो आ जाएगा फिर, राइट। वॉल्यूम वाइज पुट में अभी पूरे ख़त्म हो गए, तो वही अब जो अर्ली मोमेंटम बिल्डर थे स्टार्टिंग के वो गायब हो गए बेचारे भी। यू कैन सी बहुत जल्दी उसने एकदम से चेंज कर दिया, राइट। इसलिए प्रॉफिट बुकिंग इंपॉर्टेंट है। 600 वाला पुट जो है अभी इट इज़ अप्रोचिंग 350, मतलब अराउंड 40% विद इन वन आवर उसने वैल्यू उसकी खा ली उसने, right. So that is why it is like कि एक जो प्रोसेस है प्रॉपरली उसको फॉलो करना है, राइट। ट्रेलिंग वहाँ पे इंपॉर्टेंट है। AGGRESSIVE के लिए यहाँ पे अपना जैसी 465 के नीचे एग्जिट, कंजर्वेटिव का यहाँ पे ऊपर एग्जिट मैक्सिमम, तो लॉक करना profit is very important. And क्योंकि मार्केट में स्पेस बहुत था आज, जब ये फाइव मिनट्स में भी you can see structure points में भी यहाँ से यहाँ आया तो ऊपर भी वो पूरा एरिया था। तो अब किसी ने यहाँ पे लेट किया, इसलिए टाइमिंग पूरा टाइमिंग का गेम है। किसी ने यहाँ पे पुट बाई किया या सेल किया होगा इस जोन में, या फिर रिट्रेसमेंट आएगा मार्केट में, यहाँ कोई सेल कर दिया होगा 470 पे रिट्रेसमेंट के टाइम पे, तो तो बाहर हो गया मार्केट से। मतलब उसका डेफिनेटली मार्केट ने हंड्रेड लॉस में बैठा है, वो जैसे एंटर किया हरा रंग देखा ही नहीं, देखने ही नहीं मिला होगा, राइट। सो इसीलिए वो क्रूशल है कि फर्स्ट टाइम कभी भी जो सेटअप मिलता है उसका एक्यूरेसी बहुत है। बहुत लोग रिट्रेसमेंट का वेट करते हैं, रिट्रेसमेंट में वो वॉलेटिलिटी या मार्केट में जब आती है तो रिट्रेसमेंट वगैरह में वो काम नहीं करेगा, क्योंकि first touch is always important, right. तो अभी ये वापस मूव हो रहा है कॉल्स, बट ये जोन में लॉक्ड है 565 से 500 के बीच में। ये 50 पॉइंट के जोन में वापस पूरा पूरा जितना गिरा है पूरा रिट्रेसमेंट दे दिया, राइट। वॉल्यूम वाइज भी अभी मार्केट में थर्ड फेज स्टार्ट हो रहा है, we are approaching twelve o'clock, है ना, तो थर्ड फेज स्टार्ट हो रहा है। तो इनिशियली अब जिनको बाइंग करनी है तो बाइंग और ऑप्शन बाइंग कॉल में अगर छोटे क्वांटिटी से करो, जितना का पुट बाइंग किया उसका फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी से कॉल में जाओ। उसका रीज़न है कि अभी प्रॉफिट प्रोटेक्ट करना भी इंपॉर्टेंट है अगर अच्छा प्रॉफिट हुआ तो। ये एरिया है कॉल में करना है तो, और ये जिनको अच्छा प्रॉफिट है उनके लिए है, जिनको पुट में प्रॉफिट नहीं हुआ वो ना ट्रेड करेंगे तो भी बेटर है, राइट। तो फाइव फोर्टीन फाइव फिफ्टीन से फाइव थर्टी वाला रेंज रहेगा, इसमें मार्केट आएगा तो कॉल डेबिट, और हार्डली जो स्टॉप लॉस रहेगा नेकेड में थर्टी पॉइंट्स का स्टॉप लॉस रहेगा। अगर नेकेड किसी को करना है तो कैपिटल के हिसाब से maximum risk four percent of your capital होना चाहिए, उससे ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वोलेटिलिटी है या पॉसिबल ये भी रहेगा अगर इतना कोई ऑप्शन ऐसा है यू टर्न मार रहा है तो लास्ट में वापस ये ऐसे ऐसे बड़े बड़े वेव्स में घूम सकता है आज, क्योंकि उसके पास स्पेस है उतना मार्केट के पास घूमने के लिए, राइट। तो ये only for those who have made good profits, वो प्रॉफिट का फिफ्टी परसेंट ही क्वांटिटी लेना है, बट इस जोन में मार्केट अभी आएगा ये या नेक्स्ट कैंडल में तो ही वो एक्टिवेट वहाँ पे लेना है, और hardly stop loss would be 500 के नीचे या फिर मार्केट इसके नीचे जा रहा है तो ये स्ट्रक्चर पॉइंट उसने बनाया, बस दैट्स इट। तो ये सिर्फ उन लोगों के लिए, बाकी जिन्होंने ट्रेड नहीं किया पुट या नहीं है वो लोग अवॉइड करो, क्योंकि आइडली मार्केट साइडवेज है, अभी रेंज में लॉक है, वो बस रेंज में वोलेटिलिटी चल रही है उसमें, ठीक है।
तो वेव्स बड़े बड़े हैं तो ऑल अगर नहीं लेना है तो नहीं भी ले सकते, प्रॉफिट अच्छा हो गया हो गया तो बंद करके रख सकते हो, राइट। बट आइडली अब जो है थोड़ा सा उसने फाइव मिनट्स का बेस बिल्ड करके ब्रेकआउट किया है, तो एक पाँच मिनट के सेटअप के हिसाब से ही ये रिस्क यहाँ पे बनता है, क्योंकि उसने जो लेट पुट सेलर्स है उनको ट्रैप किया अभी वापस, राइट। तो वो उधर ही डबल बॉटम के लिए, डबल टॉप के लिए या उसके लिए हम प्ले कर सकते हैं। और अगर लास्ट लास्ट में यहाँ पे अगर ये हायर लो मेंटेन करता है तो फिर जो फोर्टी थाउजेंड है उसके ऊपर फिर ये पुश मारेगा, तब ये आएगा। तो उसके लिए वो ये thirty nine eight sixty eight fifty के नीचे नहीं आना चाहिए फ्यूचर में, और स्पॉट में thirty seven thirty six seven fifty के नीचे नहीं आना चाहिए। मतलब सौ पॉइंट प्रीमियम चल रहा है आपका फ्यूचर बस, तो वो चीज़ वहाँ पे ध्यान रखो बस। तो जिन्होंने नेकेड Put Buy किया होगा तो उसका फिफ्टी परसेंट क्वान्टिटी से नेकेड कॉल जिनका ये है क्वान्टिटी, इसमें हम लोग थोड़ा स्कैल्पिंग करेंगे, या क्योंकि मार्केट का टाइम के हिसाब से तो ये थर्टी पॉइंट्स का फोर्टी पॉइंट्स का स्कैल्पिंग रहेगा, जो उसका फाइव फिफ्टी फाइव सिक्सटी के अराउंड वहाँ पे आ गया है। तो ट्वेंटी अभी फाइव ट्वेंटी फाइव से फाइव फिफ्टी फाइव थर्टी पॉइंट्स का स्कैल्पिंग है, तो जितना भी आ गया अभी फाइव फिफ्टी फाइव, ठीक है, हिट कर दिया उसने, तो जितना भी क्वांटिटी फिफ्टी परसेंट लॉक कर लो। ये थोड़ा स्कैल्पिंग मोड का ट्रेड है, ये ये एक अलग है क्योंकि यहाँ पे जो है मार्केट टाइम पास भी कर सकता है। और रिमेनिंग क्वांटिटी, अब अब ये ट्रेड इस पॉइंट ले लिए फिफ्टी परसेंट से, अब रिमेनिंग क्वांटिटी जो रहेगी वो इसके नीचे पूरा एसएल रहेगा। मतलब आ, अगर ये आएगा तो पाँच सौ पंद्रह के नीचे, सॉरी ये पाँच सौ दस वाला जो लेवल है इसके नीचे क्लोजिंग नहीं आनी चाहिए फाइव मिनट्स में, राइट। इसके नीचे क्लोजिंग दे रहा है तो फिर ख़त्म हो गया, इसके नीचे पर प्राइस नहीं जानी चाहिए। ये पूरा एरिया है जहाँ से मार्केट ने उसको पुश किया। तो यहाँ पे हमने ये ऐसा रहता है स्कैल्पिंग वाले में, जितने भी आपने क्वांटिटी ली है उसका फिफ्टी परसेंट हमने जितना हमारा रिस्क है उसका मिल रहा है तो हमने लॉक कर लिया, रिमेनिंग क्वांटिटी अब हम ट्रेल करेंगे, तो ये बोनस ट्रेड हो जाएगा। अगर ये कंटिन्यूड जा रहा है, डे हाई जा रहा है, तो it can perform very well second half में, मतलब जो है हमारा फिर छः सौ साढ़े छः सौ में ये जा सकता है, राइट। तो दैट इज़ हाउ डायरेक्शन भी आपकी चेंज होनी चाहिए एज पर द मार्केट, है ना। हम इनिशियली पुट बाइंग में थे बट वो ख़त्म हो गया, ट्रेल कर दिया, नि, निकल गए, अब हम शिफ्ट हो गए। अगर ये ट्रेड साइडवेज जाएगा तो टाइम पास करेगा, अगर ये यहाँ से स्पाइक मारेगा तो फिर एक 600 के अराउंड आपका टारगेट वहाँ पे मिलेगा। तो ये इसीलिए ये जोन बोला है, रिट्रेसमेंट इस ट्रेड में हमें चाहिए था क्योंकि रिस्क यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा हो रहा था। तो देखो उसने दे दिया अपने को, ठीक है, रिट्रेसमेंट भी दे दिया और टारगेट जो है फर्स्ट स्कैल्पिंग के मोड में वो टारगेट दे दिया। अब रिमेनिंग हम बिंदास होकर ट्रेड ट्रेड करेंगे। फाइव फिफ्टीन के नीचे स्टॉप लॉस स्क्रीन डाल के भी आप छोड़ सकते हो डालना, कोई टेंशन नहीं, राइट। बट एक बढ़िया उसने ट्रेड अपना ट्रिगर हो गया है यहाँ पे, राइट। और उसने दे भी दिया थर्टी थर्टी फाइव पॉइंट्स, अभी फोर्टी पॉइंट्स एंट्री पॉइंट उस जोन से फोर्टी पॉइंट्स दूर चले गए। तो अब वील प्ले, जितना मार्केट देता है उतना देंगे, अगर दे रहा है तो बहुत बढ़िया, क्योंकि पुट भी अब आ चुके हैं लो पे, उनमें प्रेशर बिल्ड हो गया है, पुट सेलर्स ने वापस अपना कब्जा बना लिया। अब अब इतने आसानी से वो नहीं छोड़ेंगे क्योंकि वो वैसे भी ट्रैप कर चुके हैं अभी अर्ली पुट बायर्स को, राइट। तो अब ये जो है स्टॉप लॉस फाइव फिफ्टीन के नीचे छोड़ देना है, तो वहाँ पे हम लोग ट्रेड हम प्रॉफिटेबली यहाँ पे आ, निकलेंगे, ठीक है। प्लीज़ टेल अगेन किसके नीचे नहीं आना चाहिए। ये दू, दूसरा डॉटेड लाइन दिख रहा है ना पाँच सौ पंद्रह है, देखो राइट चार्ट में दिख रहा है आपको यहाँ पे फाइव फिफ्टीन के नीचे स्टॉप लॉस डाल के भूल जाओ ट्रेड को, और स्टॉप लॉस मार्केट पे डाल देना, स्टॉप लॉस लिमिट में डालना अगर प्राइस जंप करेगा तो। हाँ, अलर्ट डाल दो पाँच सौ तीस के नीचे अलर्ट डाल दो, अगर आया तो वो दिख जाएगा। फाइव फिफ्टीन के नीचे डाल दो। अब ये ट्रेड गारंटीड प्रॉफिट में ही हम लोग एंड करेंगे। अब ये प्रॉफिट तो हम लेके इसमें बिना प्रॉफिट के तो जाएंगे नहीं क्योंकि वो दे ही रहा है प्रॉफिट। बट अब जो बाकी का है कि एक लॉट हम उसको राइट करेंगे। एक बार ये यहाँ पे आ गया छः सौ के अराउंड, फिर हम कंप्लीट भी बुक कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा स्कैल्पिंग मोड का ट्रेड ट्रेड है क्योंकि जिस जिस टाइम पे हम लोग ट्रेड कर रहे हैं अभी बारह बज रहा है, राइट। तो मार्केट यहाँ पे बहुत बार क्या होता है कि टाइम लेता है एक दो घंटा, थोड़ा कंसोलिडेट करेगा और फिर लास्ट में डेढ़ दो बजे मूव आता है। तो टाइम के हिसाब से आपको अपना स्टाइल भी चेंज करना पड़ता है। अगर वो हमसे मेहरबान रहे तो हमको डेफिनेटली वो दे देगा पंद्रह मिनट में, but depending on which time we are trading, it's mid mid of the market, right, it's not the closing. Closing रहेगा तो धार धार ये जैसे मूव हो जाएगा फटाफट, बट ये क्लोजिंग नहीं है, मिड ऑफ द मार्केट है, तो पॉसिबल है, पॉसिबिलिटी है कि टाइम ले वो, नहीं लिया तो हमारे लिए तो बहुत बढ़िया है ना, हम तो हमको वही चाहिए, नहीं टाइम लिया तो हमको उससे ज़्यादा क्या चाहिए मार्केट, राइट। तो अभी के हिसाब से तो पच्चीस पॉइंट है, ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स और ज़्यादा वो आ गया तो हो गया, but from entry points fifty points हम आ गए, टेन परसेंट का रिवॉर्ड मिल गया। तो अभी तो लगता है कि अभी अभी दे देगा ये, क्योंकि ये इसको भी ब्रेक कर रहा है और वॉल्यूम मेंटेन्ड है, बहुत बढ़िया फिर।
चलो फोर्टी थाउजेंड के ऊपर फ्यूचर आ गया है, that is excellent. Five eighty five, five ninety के ऊपर conservative, complete exit, complete exit. पाँच सौ नब्बे आ गया, कंजर्वेटिव निकल जाओ ट्रेड से। अच्छा खासा सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट्स का ट्रेड रिवॉर्ड मिला है कंजर्वेटिव के लिए, ट्रेड क्लोज्ड, राइट। अब AGGRESSIVE जो है कॉस्ट पे डाल के ट्रेल करके भूल जाओ अभी ट्रेड को, जितना देना है वो देगा। अपने ग्रीड से खेलो, प्रॉफिट अच्छा हो रहा है तो बुक कर लो, ग्रीड के हिसाब से अपना प्ले करो, राइट। हमेशा ये चीज़ याद रखो। वाह, एक मतलब आज तो वेट ही नहीं करा रहा, नेक्स्ट कैंडल में ही दे दिया उसने, बहुत बढ़िया। ये वॉलेटिलिटी है, दोनों साइड हमने किया put buying and then call buying, both we did, we waited, इसके लिए भी वेट किया, एकदम ऐसे नहीं एक दो घंटा वेट कराया उसने, है ना, इतनी आसानी से नहीं दिया उसने, बट काम अपना हो गया। वाह, अब ये इसको ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट में तो बढ़िया स्पाइक दे सकता है, तो क्या बात। उसके बाद अब ग्रीड के हिसाब से बुक करते हो तो आप कोई लेवल नहीं है, क्योंकि पीडीएच के ऊपर आ गया तो कहाँ तक जाएगा वो नहीं पता, बट uh, अगर ये अच्छी डब्ल्यू आर सी क्लोजिंग दे रहा है तो अब स्टॉप लॉस ट्रेल करो। अब stop loss closing below this 596, अब सीधा ट्रेल हो जाएगा हमारा, कॉस्ट से हम लोग सीधा ऊपर आ रहे हैं, क्योंकि अच्छा प्रॉफिट हो गया, सौ पॉइंट दे दिया उसने, तो फिर ओवर ग्रीडी नहीं होना है, राइट। तो यही है, कल मार्केट ने बहुत वेट करा है अपने को, एक सेट कल भी उसने ढंग का एक भी सेटअप नहीं दिया, तो अच्छा हुआ अगर अपना लाइव सेशन हुआ नहीं कल, तो पूरा बोरिंग ही किया। अब यहाँ पे है दोनों साइड का वो बढ़िया मूव दे रहा है। अब यहाँ पे हमने ट्रेड किया, अब यहाँ फाइव नाइन्टी फाइव के ऊपर जितना दे रहा है बोनस है। अब नेक्स्ट टारगेट अब दे रहा है तो वो direct day high which is forty one seventy six, क्योंकि पीडीएच के ऊपर निकल चुका है मार्केट अभी, तो वो हमारे लिए बेस्ट है फिर।
चलो ठीक है फिर, है ना, वील एंड टुडेज सेशन। अभी ऑलरेडी अब हो गए दो ट्रेड्स एंड सफिशिएंट हो गया। अब स्टॉक्स वाले रिलेटेड जो क्वेरी पूछ रहे थे, जो हम इंडेक्स में कर रहे हैं वही आपको stock में सेम ही करना है। अगर बैंक निफ्टी जा रहा है तो उसके साथ साथ आपका ये सब भी मूव हो रहा है ना, एक्सिस बैंक वगैरह, तो यहाँ बाइंग जो इंडेक्स को फॉलो कर रहा है, आपको जो उस stock को फॉलो कर रहा है, आईसीआईसीआई बैंक अगर फॉलो कर रहा है तो उसको बाय करना। जैसे आईसीआईसीआई बैंक बिल्कुल उसको उस तरीके से फॉलो कर रहा है तो you can take the same trade over there, nothing difference कुछ नहीं है, क्योंकि इंडेक्स stock के हिसाब से ही मूव होने वाला है, है ना। अब वहाँ पे दस stock एक साथ ट्रैक करना और सबको बोलना डिफिकल्ट है, इसलिए मैं मैक्सिमम अपना इंडेक्स पे ही आ, और जो बेसिक अपने stock से उसी पे अपना फोकस है। बट निफ्टी बैंक ने अगर बाइंग दिया है, जहाँ हम बाइंग किया वहाँ पे you can also take an exam, ICICI bank ले लो, बात एक ही है, क्योंकि जब वो मूव होंगे तभी इंडेक्स ऊपर जाएगा, राइट, उसके बिना नहीं जाने वाला। एंड uh, अभी जो है बस बेस बिल्डिंग पीडीएच के पास आ, होगी, बट टाइम अभी स्टार्ट काफ़ी स्टॉक्स कर रहा है, बट टाइम उसके पास आ, उनके में वो कम होगा रिलेटिवली। बाकी जो कैलेंडर्स बनाने हुए वो आ, एक मिनट बता देता हूँ that we can make now.
Hmm,
Put side thirty eight thousand और थर्टी एट,
मैंने देखा था तो उसमें फोर्टी पॉइंट्स का डिफरेंस आ रहा था कॉल और कॉल का।
हाँ फोर्टी चलता है। आ, अभी एक सौ बाईस, एक सौ सत्तर, ये चला है ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी, ये थोड़ा ज़्यादा गिरा है ना, थर्टी एट थ्री हंड्रेड और थर्टी एट थाउजेंड में अगर देखेंगे तो तीन पॉइंट, तीन चार पॉइंट अभी ज़्यादा गिरा, एक सौ चौबीस, वन सेवेंटी, वो फोर्टी फाइव पॉइंट्स के अराउंड हो गया अभी, forty five to fifty points के अराउंड हो गए आ, उसमें डिफरेंस अभी। मॉर्निंग में टू थर्टी सिक्स और वन नाइन्टी, मतलब उतना ही डिफरेंस रहा है आज, मोटा मोटा one eighty five fifty forty forty five point, forty five points के अराउंड डिफरेंस है पुट साइड। और कॉल साइड जो है, कॉल साइड अपना
हम्म,
फोर्टी वन थोड़ा सा स्पेस अच्छा है ऊपर। और थोड़ा सा पोल साइड forty one five hundred अभी चल रहा है वन फिफ्टी पे और forty one two hundred
One one seven.
चालीस पॉइंट ना। हाँ ठीक है ना तो दोनों साइड बना सकते हो सर मतलब 160 और 118 मतलब 45 45 पॉइंट्स का मोटा मोटा गेन दोनों साइड आएगा। और जिस साइड मार्केट मूव होगा उसके अपोजिट साइड अपन उसके हिसाब से फिर उसको मैनेज कर लेंगे, ठीक है। तो thirty eight thousand thirty eight three hundred और अपना फोर्टी वन फाइव हंड्रेड और फोर्टी वन टू हंड्रेड पंद्रह और बाईस।
Forty one forty one thousand and forty one three hundred ना।
नहीं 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 फोर्टी वन थाउजेंड नहीं होगा, फोर्टी वन फाइव हंड्रेड और forty one two two hundred.
तो
Distance हज़ार पॉइंट से ज़्यादा का डिस्टेंस मिनिमम चाहिए अपने को। हाँ ये अभी वो स्टार्ट हुआ है, अभी तो टाइम है उसको इवॉल्व होने के लिए, मोमेंटम आएगा अभी ऊपर, स्पेस भी है उसके पास, यहाँ से जाएगा तो हज़ार पॉइंट बहुत फास्ट मूव हो सकता है, तो उससे ज़्यादा वी कैन नॉट, कम डिस्टेंस में वो वो वैसे ही स्क्यू कर देगा इजीली।
चाहिए रहेगा।
तो उतने पंद्रह सौ पॉइंट का डिस्टेंस ऊपर एंड नीचे we are taking a distance of around forty two thousand, ठीक है।
अभी तो पूरा वन इस टू वन में रहेगा।
हाँ हाँ वन एस टू वन अभी अभी वन एस टू वन फिर डायरेक्शन आने के बाद करेंगे उसको, ऊपर जाएगा इसके ऊपर तो फिर हम कर लेंगे, फिर पुट्स एक्स्ट्रा ले सकते हैं ना, उसके हिसाब से कर लेंगे।
हाँ तो दूसरे साइड को हम्म।
तो अभी ये बना सकते हो अभी thirty eight thirty eight three hundred, forty one five hundred, forty one two hundred,
Forty one two hundred
तीन सौ तीन सौ पॉइंट का इस।
चलेगा।
चलो ठीक है फिर, है ना गाइस, अपना ट्रेड्स अभी खत्म हो गए तो वील एंड इट जल्दी, अभी करके कोई मतलब नहीं एक्स्ट्रा क्योंकि हो गया। अब इधर दो ही चीज़ होगी, ये मोमेंटम या टाइम पास कंसोलिडेट करके कंटिन्यू करेगा या वापस रेंज के अंदर लॉक हो जाए, क्योंकि ऊपर विक बनी पड़ी है, ये आरली ये भी डब्ल्यू आर सी नहीं बनी है, दोनों साइड विक बनाया उसने, तो थोड़ा सा मार्केट अपना टाइम ले रहा है वो, है तो बस we have taken two trades, both the trades have perform good. अभी जल्दी छुट्टी भी ले सकते हो मार्केट में, है ना। और uh, बाकी के ट्रेड के लिए अब वही है कि वो दो तीन ट्रेड मार्केट क्वालिटी देता है मैक्सिमम दिन में, उससे ज़्यादा ट्रेड नहीं मिलेगा, तो वो टाइम पास करेगा, अपना जो करना है करेगा। We don't want to become part of it, है ना। सो उसको करने दो जो करना है। जिनको न्यूट्रल सिस्टम वगैरह करना है वो बाद में एक बार ये नीचे आ जाएगा वापस तो तब बना सकते हो, और जिनका न्यूट्रल चल ही रहा है तो वो अभी भी मैनेज दिया क्योंकि मार्केट ने उसको स्क्यू नहीं किया, बिल्कुल चल रहा है वो, मोमेंटम स्लो है तो पुट भी गिरा है।
तो सर
हाँ
टू हंड्रेड और हंड्रेड में बना दूंगा टेन फाइव
कौन सा?
कैलेंडर्स।
नहीं नहीं वन एस टू वन,
नहीं क्वांटिटी कुछ नहीं।
हाँ क्वांटिटी तो हंड्रेड में बन जाएगी ना, हंड्रेड हंड्रेड
फाइव वाले में फिर फिफ्टी करना पड़ेगा।
लास्ट टाइम कितना बनाया था अपन ने?
तो टाइम हो गया, अब देखता है।
One fifty one fifty one fifty quantity थी क्या?
हाँ, उसमें टेन वाले में शायद वन फिफ्टी, एक सेकंड
वन फिफ्टी है ना टेन में? हाँ तो वन फिफ्टी हो जाएगा आराम से, कोई इशू नहीं है। वन फिफ्टी बना लो क्योंकि अपन एट टाइम एक ही कैलेंडर ओपन रखते हैं ना। हम्म।
हम्म, और ये भी वन इस टू वन में तो, तो आराम से हो ही जाएगा।
हाँ हाँ वन एस टू वन में तो आराम से, बाद में तो लगने वाले क्योंकि अपने को और जब डायरेक्शन आएगा, जब मैनेज करना है तब कैपिटल लगेगा, अभी उसमें हो जाएगा।
हम्म।
ठीक है,
ठीक है, चलेगा।
चलो, है ना, one S two one one fifty में हो जाएगा, वन फिफ्टी कर लो, और बाकी उसमें जो है उसमें सेवेंटी फाइव कर। हाँ
हम्म, ठीक है।
चलो, है ना, ओके देन एवरीवन, बाकी लोगों के लिए भी चलो विल मीट कल अपना सेकंड लाइव सेशन रहेगा, तो अभी तक तीन लाइव सेशन मंथ के हो गए, कल अपना उनका second will be there tomorrow, तो दैट विल सी।
हाँ, ओके, थैंक यू।
अब मार्केट uh, अगर आज यही रेंज में रह रहा है तो कल अगर ब्रेकआउट मिल रहा है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो फिर कल थोड़ा न्यूट्रल सिस्टम या फिर इस तरीके का स्कैल्पिंग, ऑप्शन बाइंग में स्कैल्पिंग इस तरीके से थोड़ा देखना पड़ेगा, है ना। चलो will meet tomorrow then, hope you learn something useful. चलो बाय बाय।